नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग का चौथा माह आषाढ़ माह कहलाता है। वहीं हिंदू वहीं प्रत्येक माह के कृष्ण पक्ष की अंतिम तिथि अमावस्या कहलाती है। अमावस्या विशेष रूप से पितरों की आत्मा की शांति के लिए किए जाने वाले तर्पण और स्नान दान के लिए उत्तम माना जाता है। इस दिन पवित्र नदी में स्नान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। अमावस्या के दिन व्रत रखने का भी विधान है। आषाढ़ अमावस्या को हलहारिणी अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2022 में आषाढ़ अमावस्या कब है, 28 या 29 जून को अमावस्या की तिथि क्या रहेगी, पूजन की विधि क्या है, चंद्र दर्शन का समय क्या रहेगा, साथ ही जानेंगे कि आषाढ़ या हलहारिणी अमावस्या के दिन क्या करे या क्या ना करे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी अमावस्या एवं पूर्णिमा तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। आषाढ़ अमावस्या पर गंगा स्नान, दान और पितरों की तृप्ति के लिए तर्पण का विशेष महत्व होता है। इस दिन हल और खेती के उपकरणों की पूजा की जाती है। इस दिन किसान विधि विधान से हल पूजन करके फसल हरी भरी बनाए रखने के लिए भगवान से प्रार्थना करते हैं ताकि घर में अन्न धन की कमी कभी भी महसूस ना हो। अमावस्या के दिन पवित्र नदी में स्नान कर सूर्य देव को अर्घ अर्पित करना चाहिए। उसके पश्चात पितरों को तर्पण अर्पित करें। इसके पश्चात दिन भर फलाहार करते हुए व्रत रखें तथा यथाशक्ति जरूरतमंद व्यक्तियों को दान करना शुभ माना गया है। पितरों की आत्मा की शांति के लिए शाम को पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दिया जलाकर पितरों का स्मरण करना चाहिए। अमावस्या के दिन भूल कर भी किसी भी महत्वपूर्ण वस्तु की खरीदारी या बिक्री नहीं करनी चाहिए। इस दिन भूल कर भी निर्धन या याचक को घर से खाली हाथ ना लौटाएं, उन्हें भोजन उन्हें भोजन अवश्य करवाएं। आषाढ़ अमावस्या के दिन दान पुण्य के कार्य अवश्य करने चाहिए। मान्यता है कि इस दिन किए गए दान का पुण्य कई लाख गुना होकर मिलता है। साल 2022 में आषाढ़ दर्श अमावस्या 28 जून 2022 दिन मंगलवार को है। वहीं स्नान दान की अमावस्या 29 जून 2022 दिन बुधवार को है। अमावस्या तिथि का प्रारंभ होगा 28 जून की सुबह पाँच बजकर बावन मिनट पर और समाप्ति होगी 29 जून की सुबह आठ बजकर इक्कीस मिनट पर। चंद्र दर्शन का समय रहेगा 30 जून 2022 दिन गुरुवार को शाम के सात बजकर तेईस मिनट से आठ बजकर पैंतीस मिनट तक। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।